हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत इस नई वीडियो में बात करने वाले हैं। बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। जो विद्यार्थी Bihar board से 2022 में बारहवीं क्लास क्वालिफाई है, भले वो फर्स्ट डिवीजन से हो, सेकेंड डिवीजन से हो या थर्ड डिवीजन से हो, उनके लिए जो है ये अपडेट निकल के आ रही है प्रोत्साहन राशि को लेकर। जी हाँ दोस्तों, आप सबको पता है कि इंटर पास के बाद जो है मुख्यमंत्री प्रोत्साहन राशि मिलती है, तो उसके लिए जो है एक ऑफिशियली सूचना जारी किया गया है। क्या अपडेट है इसके बारे में यहाँ पे समझेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए फिर जानते हैं Bihar board बारहवीं पास स्कॉलरशिप के बारे में और इसका जो भी अपडेट है 2022 में जो भी विद्यार्थीगण पास आउट हैं उनके प्रोत्साहन राशि के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि जब भी अपडेट आए आपको तुरंत मिल सके। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये जो है एक जो है सूचना जारी किया गया है, सूचना आप देख सकते हैं और इसमें बोला गया है कि सूचित किया जाता है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना से इंटरमीडिएट परीक्षा 2022 में प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण छात्राओं को मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक विद्यार्थी protsahan yojana अंतर्गत पंद्रह हजार रुपये मात्र देने हेतु निम्नलिखित कागजात दस्तावेज तीस नौ दो हजार बाईस तक कार्यालय में जमा किया जाएगा। यानी फ्रेंड्स आप सब देख सकते हैं यहाँ पे अपडेट ये निकल के आ रही है कि जो भी अल्पसंख्यक विद्यार्थी हैं, यहाँ पे अल्पसंख्यक का मतलब क्या हुआ ये मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। अल्पसंख्यक का मतलब ये फ्रेंड्स जो लोग मुस्लिम समुदाय से आते हैं, बुद्ध से आते हैं, क्रिश्चियन से आते हैं, जैन से आते हैं, वो सब जो है अल्पसंख्यक समुदाय में आते हैं जो थोड़ा सा गरीब होते हैं। और उनके घर अगर जो भी बच्चियां, बच्चियां यहाँ पे छात्राओं लिखा हुआ देख रहे हैं यहाँ पे छात्राओं, क्योंकि आप सबको पता है इंटरमीडिएट में जो है केवल गर्ल्स को ही पैसे मिलते हैं। तो छात्राओं के लिए अपडेट है कि अगर वो इंटरमीडिएट जो है 2022 में प्रथम श्रेणी से अगर वो उत्तीर्ण हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा, BSEB के द्वारा, तो उनको जो है सरकार जो है मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक विद्यार्थी protsahan yojana के अंतर्गत, ये जो है एक नया योजना है, मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक विद्यार्थी protsahan yojana के अंतर्गत पंद्रह हजार रुपये जो है उनको दे दिया जाएगा सरकार के द्वारा, जिसके लिए ये जो है दस्तावेज जो है मांगे हैं तीस नौ तक कार्यालय में। मैं आपको बताऊंगा कि किस कार्यालय में आपको जमा करना है। वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक जरूर देखिएगा, तभी आपको पूरी इन्फॉर्मेशन समझ में आएगी, वरना आप आधा अधूरा जानकारी लेकर जाएंगे यहाँ से। तो प्लीज लास्ट तक देखिए। यहाँ पे बोला गया है डॉक्यूमेंटेशन में कि क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन आपको जमा करनी है। तो सबसे पहले समझिए, छात्र का आवासीय प्रमाण पत्र, छात्रा का आधार कार्ड, उसके बाद से छात्रा का बैंक खाता का स्व प्रमाणित प्रमाण पत्र जिसके ऊपर खाता संख्या, एफएससी कोड साफ साफ दिखाई देता हो, यानी बैंक पासबुक आप बोल लीजिए। उसके बाद से छात्रा का इंटरमीडिएट परीक्षा का अंक पत्र, और बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से जो निर्गत किया गया है वो वाला, यानी ओरिजिनल जो है उसका फोटोकॉपी करके स्व अभिप्रमाणित हर जगह लिखा हुआ है, इसका मतलब नीचे में साइन करके इस छात्रा का जो है सिग्नेचर होना चाहिए, स्व अभिप्रमाणित। देख रहे हैं यहाँ पे सब में लिखा है स्व अभिप्रमाणित। स्व अभिप्रमाणित का मतलब होता है फोटोकॉपी करके उसके नीचे जो है आपको सिग्नेचर करना है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको जो है जमा करने हैं। कहाँ जमा करना है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे जो है आदेशानुसार में लिखा गया है जिला अल्पसंख्यक कल्याण पदाधिकारी मुजफ्फरपुर, यानी जो मुजफ्फरपुर की ये नोटिफिकेशन निकल के आ रही है, जो जिला अल्पसंख्यक कल्याण पदाधिकारी हैं उनके जो है कार्यालय में। देखिए हर एक जिला में, भले आप पटना से आते हो, गोपालगंज से, सीवान से, मुजफ्फरपुर से, दरभंगा से, मधुबनी से, शिवहर से, जहां से भी आप आते हो, उन सभी डिस्ट्रिक्ट में जो है जिला अल्पसंख्यक कल्याण कार्यालय है, हर जिला ऑफिस में है, ठीक है ना, हर एक जिला में। तो उस जिला में जो है ये जो है अपडेट निकल के आ रहे हैं। मैंने आपको मुजफ्फरपुर का बताया, तो आप जो है अपने जिला में जाएंगे, जिला अल्पसंख्यक कल्याण पदाधिकारी के पास, उनसे बातें करेंगे और बताएंगे क्या इस तरह का अपडेट आया कि नहीं आया है। फिलहाल अभी जो है यहाँ पे मुजफ्फरपुर के जो है जिला के द्वारा जो है ये आदेश यहाँ पे जारी कर दिया गया है। तो मान के चले 10-15 दिन के अंदर सभी जिलों में जो है ये अपडेट धीरे धीरे जारी कर दिया जाएगा। तो ये सब डॉक्यूमेंट्स जो है, जो भी छात्रा हैं जो इंटर पास हैं फर्स्ट डिवीजन से, उनको जो है मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक विद्यार्थी protsahan yojana के अंतर्गत पंद्रह हजार सरकार उनको देगी। अब यहाँ पे बात आती है जो पच्चीस हजार रुपये बात की गई है बिहार सरकार के द्वारा, वो कब से ऑनलाइन होगा? तो फ्रेंड्स उसका अभी कोई अपडेट नहीं है। जो भी बच्चियां फर्स्ट हो, सेकेंड हो या थर्ड हो, उनको जो है सरकार पच्चीस हजार रुपये देगी, भले वो हिंदू हो या S C, S T, general, OBC, कोई भी कैटेगरी से आती हो, उनको पच्चीस हजार सरकार जो है इस बार देगी। तो इसका जो है अभी ऑनलाइन स्टार्ट बहुत ही जल्द हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे अभी जो है अपडेट हो रहा है, नया पोर्टल, नया सिस्टम तैयार किया जा रहा है। इस बार बिल्कुल बदलाव करके जो यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई होगा, इसमें जो है पच्चीस हजार बच्चियों को मिलेगा। तो ये जो है अलग अपडेट है और ये जो है पच्चीस हजार वाला अभी ऑनलाइन बहुत ही जल्द आएगा। तो मैं आप लोग को अलग से सेपरेट वीडियो ला दूंगा कैसे पच्चीस हजार के लिए अप्लाई करना है जब भी इसका ऑनलाइन स्टार्ट होगा। तो जो भी इंटर में बच्चियां पास करेंगी उनको पच्चीस हजार सरकार जो है प्रोत्साहन राशि के तौर पे देगी। ये मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत मिलता है, ठीक है। और ग्रेजुएशन के लिए जो है पचास हजार मिलता है। ग्रेजुएशन बच्चियां अगर पास करती हैं तो उनको पचास हजार सरकार देती है। इसका पोर्टल तैयार कर दिया गया है। नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द लेकर आऊंगा कि इसके लिए कौन सा पोर्टल जो है तैयार किया गया है। उसका ट्रायल भी सक्सेस हो चुका है। मैं वो पोर्टल बहुत ही जल्द आप लोगों को रिवील करने वाला हूँ। हालांकि ऑनलाइन अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, सरकार अभी ट्रायल पे चल रही है, लेकिन पोर्टल जो है पब्लिकली आ चुका है ऑनलाइन अप्लाई वाला। तो अगर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे तो पचास हजार वाले के ऊपर मैं सेपरेट वीडियो ला दूंगा। जो भी ग्रेजुएशन जो है कंप्लीट की हुई है उनके लिए ऑनलाइन कब से स्टार्ट होंगे और उसका पोर्टल क्या है। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आ गया होगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। जो भी बच्चियां अल्पसंख्यक समुदाय से आती हैं और वो इंटर में प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हैं, उनको यहाँ पे पैसे मिलेंगे।
मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नए वीडियो के साथ, नए वैकेंसी के साथ। हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।